Hello students, welcome to UPCISS Tally Prime series का लेक्चर नंबर 50 है। और जैसा कि आपको पता है कि अभी तक हम पिछले वीडियोस में कैश स्टडी 2 को कंप्लीट कर चुके हैं और आने वाले वीडियोस में हम स्टार्ट करेंगे कैश स्टडी 3 जो कि बेस्ड होगी सर्विस ऑर्गेनाइजेशन विद जीएसटी पर, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कुछ छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनके बारे में आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कैश स्टडी 2 तो हम कंप्लीट कर चुके हैं जिसका फाइनेंशियल ईयर था ट्वेंटी से लेकर के ट्वेंटी वन तक, ठीक है। अब मान लेते हैं कि हमें आगे इसी को कंटिन्यू करना है, यानी कि हमारा नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर होगा ट्वेंटी वन से ट्वेंटी टू तक, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, तो यहाँ पर दो तरीके हैं। एक तो हमने बताया था आपको कि कैश स्टडी 2 से यहाँ पर हम जो है चार्ट ऑफ अकाउंट्स यानी कि लिस्ट ऑफ अकाउंट क्या है या फिर इसमें जो भी लेजर या स्टॉक आइटम बने हैं उन सभी को हम एक्सपोर्ट कर लेंगे और साथ में उनका जो क्लोजिंग बैलेंस है उसको भी हम एक्सपोर्ट कर लेंगे। क्लियर है। फिर क्या करेंगे, एक नई कंपनी बनाएंगे, ठीक है, जिसमें हम फाइनेंशियल ईयर रखेंगे 21 से 22 का। क्लियर है। और फिर उसके बाद इसी कंपनी में, नई कंपनी में जो हमने यहाँ पुरानी कंपनी से एक्सपोर्ट किया है उसको यहाँ पर इंपोर्ट कर देंगे। क्लियर है। तो एक तो ये तरीका हो गया और दूसरा तरीका ये है कि हम इसी कंपनी में यहाँ पर जो इसका करंट पीरियड आप देख रहे हैं इसी को हम चेंज कर दें और इसी कंपनी में नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर की एंट्री कर सकते हैं, ठीक है। दो तरीके हैं। तो यहाँ पर दोनों में से बेस्ट कौन सा है ये आपको पता है। हमने बताया था कि आपको जब यहाँ पर एक्सपोर्ट करके एक नई कंपनी बना के उसमें डेटा इंपोर्ट करते हैं तो हर एक फाइनेंशियल ईयर का जो डेटा है वो पुरानी कंपनी में सेफ रहता है। क्लियर है। और जब आप एक ही कंपनी पर यहाँ पर पीरियड को चेंज करके एंट्री करते हैं तो एक ही कंपनी पर सभी फाइनेंशियल ईयर का डेटा रहता है, जिससे थोड़ा सा रिस्क बना रहता है। क्लियर है। तो आप जो तरीका चाहें यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब जब हम एक्सपोर्ट करेंगे, ठीक है, कैश स्टडी 2 से जब हम चार्ट ऑफ अकाउंट्स को एक्सपोर्ट करेंगे, ठीक है, chart of account Tally ERP में इसका नाम है लिस्ट ऑफ अकाउंट्स, ठीक है। तो यहाँ पर हमें चलना है चार्ट ऑफ अकाउंट्स में। तो यहाँ पर हमें क्या एक्सपोर्ट करना है, क्लियर है। तो यहाँ पर चार्ट ऑफ अकाउंट में हम एक्सपोर्ट करेंगे लेजर्स को, ठीक है। किसको एक्सपोर्ट करेंगे, लेजर्स को एक्सपोर्ट करेंगे। लेकिन यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि लेजर एक्सपोर्ट कर लेंगे तो इस कंपनी में तो stock group, stock item, stock category ये सब भी यूज हुआ है। तो देखिए जब हम लेजर को एक्सपोर्ट करेंगे तो साथ में हमें यहाँ पर कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है। अभी इनके बारे में हम बात करेंगे। तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पर चलते हैं लेजर्स में और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लेजर है। अब इसको यहाँ पर हम एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो एक्सपोर्ट में चलेंगे और यहाँ से इसको करंट एक्सपोर्ट कर देंगे और यहाँ पर चलेंगे कॉन्फ़िगरेशन में, ठीक है। इसका जो फाइल फॉर्मेट है वो एक्सएमएल ही रहना चाहिए और ये किस नाम से एक्सपोर्ट हो रहा है और कौन से लोकेशन पर एक्सपोर्ट हो रहा है ये सब चीज़ें आपको पता है, इसके बारे में हम जो है डिफाइन कर चुके हैं, ठीक है। तो चलते हैं यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन में, ठीक है, और यहाँ पर शो मोर, ठीक है, शो मोर करते हैं एक बार। और फिर यहाँ पर आप सबसे पहले देखिए टाइप ऑफ मास्टर यानी क्या एक्सपोर्ट करना है। तो यहाँ पर हम एंटर करेंगे, हमें देखिए लेजर ही एक्सपोर्ट नहीं करने, हमें यहाँ पर सारी चीज़ें एक्सपोर्ट करनी। तो यहाँ पर हम सेट करेंगे ऑल मास्टर्स, ठीक है। तो जब हम यहाँ पर ऑल मास्टर्स सेट करेंगे तो जितने भी लेजर हैं, स्टॉक आइटम है, स्टॉक ग्रुप है, यूनिट ऑफ मेजर है, मतलब जो भी चीज़ें हैं जो अकाउंटिंग से रिलेटेड मास्टर्स हैं और जो इन्वेंट्री से रिलेटेड मास्टर हैं वो सारा का सारा जो है वो एक्सपोर्ट हो जाएगा। क्लियर है। तो हमें यही यहाँ पर यही वाला ऑप्शन यूज करना है, ऑल मास्टर्स, ठीक है। फिर यहाँ पर इंक्लूड डिपेंडिंग मास्टर्स, इस ऑप्शन को भी यहाँ पर हम यस करेंगे, ठीक है। और फिर यहाँ पर export closing balance as opening balance, यहाँ पर भी इसको हम यस करेंगे क्योंकि हमें यहाँ पर ओपनिंग बैलेंस भी चाहिए, ठीक है। क्लोजिंग बैलेंस एज ऑन, तो यहाँ पर जो है फर्स्ट मार्च ही रखेंगे क्योंकि हमारी लास्ट मंथ की जो एंट्री थी वो फर्स्ट मार्च पर ही थी और अगर थर्टी फर्स्ट मार्च पे होंगे तो यहाँ पर हम थर्टी मार्च पे रखेंगे। तो यहाँ पर इसको हम एंटर करते हैं। फिर यहाँ पर सेलेक्ट मास्टर नेम स्टाइल, ठीक है। तो यहाँ पर क्या चाहते हैं आपकी नेम ओनली, यानी कि जो मास्टर का नेम होता है, आपको पता है कि एक नेम होता है और एक एलियास नेम होता है, यानी सेकेंडरी नेम होता है। तो आप क्या चाहते हैं दोनों चीज़ें एक्सपोर्ट हों, तो ठीक है, तो यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं नेम ओनली या फिर जो भी चाहें, ठीक है। तो यहाँ पर हम नेम ओनली रखेंगे। और फिर यहाँ पर एक्सपोर्ट सेटिंग कुछ है, जैसे यहाँ पर लैंग्वेज क्या रहेगी तो यही रहेगी, all language, file format XML रहेगा, एक्सपोर्ट यानी कि कहाँ पर एक्सपोर्ट करना है, और ये सारी चीज़ें हम बता चुके हैं आपको, ठीक है। ओपन फोल्डर आफ्टर एक्सपोर्ट, यानी कि जब एक्सपोर्ट हो जाए तो जो है फोल्डर आपका ओपन होना चाहिए, ठीक है। तो यस कर दिया। अब यहाँ पर हम वापस आते हैं, कॉन्फ़िगरेशन हमारा कंप्लीट हो गया, स्केप से वापस आए और इसको सीधे हम यहाँ पर कर देंगे सेंड, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जो हमारा डेटा है वो सेंड हो जाएगा, यानी कि एक्सपोर्ट हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर ये ओवरराइट का ऑप्शन आ रहा है, तो मास्टर डॉट एक्सएमएल इस नाम से हमारी उस लोकेशन पर ऑलरेडी फाइल है, तो हम क्या करते हैं इसको ओवरराइट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम यस कर देंगे और यहाँ पर ये डेटा जो है वो एक्सपोर्ट हो जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं मास्टर डॉट एक्सएमएल आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, एक नई कंपनी बनाएंगे और उसमें उसी चीज़ को इंपोर्ट कर लेंगे, क्लियर है। तो बस इस तरीके से हम जो है अगले नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर की एंट्री कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल तो यहाँ पर हम नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर की एंट्री नहीं देखेंगे, क्योंकि कैसे करते हैं इंपोर्ट वगैरह वो सारी चीज़ें हम आपको बता चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल तो इसको हम जो है क्लोज करते हैं। और अगर हम बात करें कैश स्टडी 2 में, तो यहाँ पर हम मार्च तक कंप्लीट कर चुके थे, ये ट्रायल बैलेंस इसका है। और अगर हमें ये देखना है कि कितने लोगों का बैलेंस बकाया है, यानी कितने लोगों से लेना है या देना है, तो उसके लिए यहाँ पर हम चलते हैं डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में और चलते हैं यहाँ पर स्टेटमेंट्स ऑफ अकाउंट आउटस्टैंडिंग्स। तो रिसीवेबल यानी कि कितने लोगों से यहाँ पर मिलना है, तो मिलना किसी से नहीं है, सभी ने पेमेंट कर दिया है। और यहाँ पर पेबल्स की बात करें तो पेबल्स में आप देख सकते हैं कि एक एलएमपी इलेक्ट्रॉनिक्स हमने मार्च में एक एंट्री पास की थी जब हमने परचेज किया था, तो इनको भी हमने पेमेंट नहीं किया है, ठीक है। तो फिलहाल ये आपका कैश स्टडी 2 जो है वो कंप्लीट होता है। और जैसा कि हमने बताया कि आने वाले वीडियोस में हम कैश स्टडी 3 जो है वहाँ से स्टार्ट करेंगे। और उससे पहले यहाँ पर हम एक नज़र डालते हैं Tally Prime के सिलेबस पर, देखते हैं कि कौन कौन सी चीज़ें अभी तक हम कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिक अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट हम कंप्लीट कर चुके हैं, फिर ओवरव्यू ऑफ Tally Prime यानी कि Tally Prime के जो फीचर्स वगैरह हैं, जैसे डाउनलोड इंस्टॉल करना और कंपनी वगैरह बनाना, तो ये सब भी हम देख चुके हैं। अकाउंटिंग कैश स्टडी 1 जिसमें सर्विस ऑर्गेनाइजेशन को हमने देखा है और यही से हमने स्टार्टिंग ही की थी, ये हमारा प्रोजेक्ट था। और फिर उसके बाद यहाँ पर कैश स्टडी 2 जो कि बेस्ड थी इन्वेंट्री मैनेजमेंट विद जीएसटी पर, इसको भी हम कंप्लीट कर चुके हैं। इसमें स्टॉक आइटम, स्टॉक ग्रुप, मतलब सारी चीज़ें यहाँ पर हम देख चुके हैं। और फिर यहाँ पर टैक्स ऑन रिवर्स चार्ज की एंट्री वगैरह कैसे करते हैं, credit note, debit note voucher कैसे यूज करते हैं, ये सब पूरा हो चुका है। सर्विस ऑर्गेनाइजेशन विद जीएसटी यहाँ पर आने वाले वीडियोस में हम स्टार्ट करेंगे कैश स्टडी 3, जिसमें interest calculation, GST report, GSTR 1 2 3 B और जीएसटी वगैरह पे करेंगे। तो ये सारी चीज़ें थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो है कैश स्टडी 3 आपको कैसे डाउनलोड करना है ये भी बताएंगे, ठीक है। आपको वैसे तो पहले से पता होगा कौन सी वेबसाइट से डाउनलोड करना है। तो और बाकी यहाँ पर ये आपके Tally Prime के नोट्स हैं, ठीक है। और ये पूरा आपका जो है स्टडी मटेरियल है। अभी तक यहाँ पर हम जो है Tally Prime के सिलेबस के बारे में बात कर चुके हैं, Tally Prime नोट्स हैं ये, और कैश स्टडी 1 और कैश स्टडी 2, ये चार पीडीएफ कंप्लीट कर चुके हैं और आने वाले वीडियोस में हमारा ये स्टार्ट होगा। और बाकी जो कैश स्टडी 4 और कैश स्टडी 5 है, यहाँ पर अभी नोट्स जो हैं वो बन रहे हैं, ठीक है, तो इस पर अभी काम चल रहा है, तो आने वाले दिनों में ये भी जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो फिलहाल यहाँ पर आपको अब ये बता देते हैं कि कैश स्टडी 3 डाउनलोड कहाँ से करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम ओपन करते हैं ब्राउज़र और यहाँ पर आपको सर्च करना है UPCISS, और UPCISS यहाँ पर आपको पहली वेबसाइट मिलेगी U P C I S S YouTube dot com, ठीक है। यहाँ पर आप URL देख लें, U P C I S S YouTube dot com, clear है। और इसको यहाँ पर ओपन करेंगे इस वेबसाइट को और नोट्स में चलते हैं। यहाँ पर नोट्स में नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा Tally Prime स्टडी मटेरियल, इसको ओपन करते हैं और यहाँ पर सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। Tally Prime syllabus, Tally Prime notes आप डाउनलोड कर सकते हैं, बस एक ही क्लिक में सीधे डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। कैश स्टडी 1 और कैश स्टडी 2 और आने वाले वीडियोस में हम स्टार्ट करेंगे कैश स्टडी 3, ठीक है। तो यहाँ पर इसको देखिए डाउनलोड करके आपको दिखाते हैं, यहाँ पर ये डाउनलोड हो गया, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको हमने बता दी कि आगे आने वाले वीडियोस में हम क्या पढ़ेंगे और अभी तक हम कितना कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। तो फिलहाल यहाँ पर इस वीडियो में इतना ही रखते हैं और अभी तक जितना हमने पढ़ाया है, अगर इसमें से कुछ पूछना है या कोई क्वेरी है तो आप जो है कमेंट कर सकते हैं। और बाकी समय समय पर जो है लाइव सेशन भी होते रहते हैं संडे वगैरह को, तो आप लाइव सेशन भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.